हमने उनसे ये कहा है कि हम सबके मन में इस बात की पीड़ा है कि आपके साथ विश्वासघात हुआ. जब तक पुनः महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर आप विराजमान नहीं हो जाते तब तक हम लोगों के मन का ये जो दर्द है, ये पीड़ा है, ये दूर नहीं हो सकती है. ये हम सब लोग हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के पालन करने वाले लोग हैं. हमारे यहाँ पुण्य पाप की भावना बताई गई है. सबसे बड़े पाप गौ गौघात आदि बताए गए हैं, लेकिन उससे भी बड़ा घात विश्वासघात बताया गया है. आपके जो uddhav thackeray जी हैं, इनके साथ विश्वासघात हुआ है और इसी बात की पीड़ा बहुत सारे लोगों के मन में है. तो आज हम यहाँ पर उनके अनुरोध पर आए, उन्होंने स्वागत किया. हमने उनसे ये कहा है कि हम सबके मन में इस बात की पीड़ा है कि आपके साथ विश्वासघात हुआ. जब तक पुनः महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर आप विराजमान नहीं हो जाते तब तक हम लोगों के मन का ये जो दर्द है, ये पीड़ा है, ये दूर नहीं हो सकती है. तो उन्होंने कहा है कि जैसा आप लोगों का आशीर्वाद होगा हम करेंगे.
महाराज जी, जो आप पीड़ा की बात कर रहे हैं, कि किस बात की राजनीतिक विश्वासघात की बात कर रहे हैं आप?
लेकिन hindutva जो गुट जो गुट वहां से चुप uddhav thackeray से निकला वो कहते हैं कि hindutva हमारा hindutva है, असली hindutva है।
बी, बी जे पी कहती है कि हमारे साथ विश्वासघात हुआ है।
देखिए, किसका hindutva असली है तो ये जानना पड़ेगा कि जो विश्वासघात करे वो हिंदू नहीं हो सकता है. जो विश्वासघात सह ले वो तो हिंदू होगा, क्योंकि उसके साथ विश्वासघात हुआ है. तो जिन लोगों ने विश्वासघात किया वो कैसे हिंदू हो सकते हैं?
नहीं, बी जे पी का कहना है कि पहले uddhav thackeray ने बाकी लोगों के साथ मिलकर उनके साथ विश्वासघात किया और यही वजह है कि बाद में उन्हें सरकार
महाराज जी, बाला साहब के असली उत्तराधिकारी कौन है? बाला साहब के असली
उत्तराधिकारी
बनानी पड़ी।
उत्तराधिकारी बोलते हैं, शिंदे बोलते हैं हम है उनके विचारों के उत्तराधिकारी है, उद्धव जी बोलते हैं हम है विचारों के उत्तराधिकारी।
आपको
भाई, हम कह रहे हैं कि uddhav thackeray जी के साथ विश्वासघात हुआ है. अब इसी में आप समझ लीजिए सब बात.
इसे ये बीजे बी जे पी ने किया है या
सर,
इसलिए पूरे महाराष्ट्र की जनता इस बात से पीड़ित है, सबके मन में इस बात का दर्द है.
एकनाथ शिंदे?
चुनाव में इस बात का पता भी चल चुका है. अब तो ये बात प्रमाणित हो चुकी है कि महाराष्ट्र की जनता इस बात को मानती है कि uddhav thackeray जी के साथ विश्वासघात हुआ है और ये ठीक नहीं है.
बी जे पी आपके
ये जनता का भी अनादर है. जनता जिसके लिए बहुमत देती है उसको उसके समय तक के लिए बनाए रखना चाहिए.
बी जे पी आपके इस बयान को
महाराज।
बीच में सरकार को तोड़ देना और बीच में जनमत का अनादर करना ये अच्छी अच्छी चीज नहीं है.
राजनीतिक तौर पर बी जे पी आपके इस बयान को राजनीतिक तौर पर लेगी।
लेकिन राज्य राज्य का भाजपा कहता है कि hindutva तो हम hindutva जो है वो हमारा hindutva ही
शंकराचार्य द्वारा इस तरह से बयानबाजी को लेकर कैसे
भाई, शंकराचार्य की बात नहीं है.
असली hindutva है।
शंकराचार्य जी क्या कहेंगे? जो सच होगा तो वही तो कहेंगे. हमें राजनीति से लेना देना नहीं है, लेकिन विश्वासघात तो हमारे यहाँ पाप बताया गया है. ये तो धर्म का मामला है ना, पाप और पुण्य. और इस बारे में कौन बोलेगा? राजनेता बोलेगा. इस बारे में तो धर्माचार्य ही बोलेगा.
आप कंक्लूजन में कैसे पहुंचे कि इनके साथ हुआ है बी जे पी?